Hello friends, welcome to Rasoi Ghar. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गर्मियों में सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली matka kulfi. तो फ्रेंड्स, इस matka kulfi को बच्चे बड़े सभी बड़े शौक से खाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन सामान की आवश्यकता होगी। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है और गैस चालू करके मैंने इसे भारी तले वाले बर्तन पे गर्म करने के लिए रख दिया है। तो फ्रेंड्स, ये दूध पहले से ही गर्म था, इसलिए इसमें आपको मलाई दिख रही होगी। तो अब दूध में अच्छे से बॉईल आने के बाद हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और बीच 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 में इसे हिलाते रहेंगे और जब तक दूध हमारा आधा नहीं हो जाता तब तक हम इसे पकाएंगे। तो इसके अलावा मैंने यहाँ छः चम्मच चीनी ली है, थोड़े से बादाम की कतरन, थोड़ी सी पिस्ता की कतरन, थोड़ी सी इलायची पाउडर लिया है, साठ से सत्तर ग्राम मैंने मावा लिया है, थोड़े से ठंडे दूध की ज़रूरत होगी और दो चम्मच मैंने custard पाउडर लिया है। तो सबसे पहले हम custard पाउडर का घोल बना के तैयार कर लेते हैं। तो custard पाउडर में थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, custard पाउडर घोलने के लिए आप हमेशा ठंडा दूध का ही यूज़ करें। तो ठंडा दूध डालने से इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहती है, अच्छे से घोल बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर वनीला फ्लेवर का custard पाउडर लिया है, आप अपने स्वाद अनुसार कोई सा भी custard पाउडर यूज़ करें। तो ये दूध भी लगभग आधा हो चुका है, बीच बीच में मैं इसे हिलाती रही थी। और अब मैं इसमें चीनी ऐड कर दूंगी। तो चीनी भी आप अपने स्वाद अनुसार ले लें। यहाँ पर मैंने छः चम्मच चीनी चीनी ली है। तो चीनी अच्छे से मेल्ट होने देते हैं और अब हम इसमें custard पाउडर का घोल ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा चम्मच से हिलाते हुए हम इसमें custard पाउडर का घोल डाल देंगे, क्योंकि कटोरी में custard पाउडर जो है नीचे जम जाता है। तो थोड़ा सा चम्मच से हिलाएंगे और custard पाउडर का घोल हम इसमें डाल देंगे। तो घोल डालने के बाद हम दूध को तुरंत हिलाएंगे, क्योंकि जो custard पाउडर है वो तले में एकदम से चिपकने लग जाता है। तो इसे हिलाते हुए हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे ताकि custard हमारा अच्छे से पक जाए। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देती हूँ। तो आप अपने स्वाद अनुसार कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ले लें। इलायची पाउडर भी मैं इसमें डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे हम। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ ही देर में custard अच्छे से ठंडा हो चुका है और इस तरह से गाढ़ा हो गया है। तो इसके लिए आप custard पाउडर बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करें, नहीं तो जो custard custard है बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो आप केवल दो चम्मच ही यूज़ करें। और अब मैं इसमें भुना हुआ मावा ऐड कर देती हूँ। तो मावे को मैंने थोड़ा सा भून लिया था और इस तरह से हाथों से तोड़ते हुए हम इसमें मावा डाल देंगे और इसे इस तरह से हिलाएंगे ताकि इसमें जो डलियाँ होगी वो फूट जाएगी। तो चम्मच से थोड़ा सा दबाते हुए हम मावे को अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें।
तो मैंने मावा इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने, मेरे पास kulfi बनाने के मोल्ड हैं इस तरह से, या फिर इस तरह से आप कोई थर्माकोल के ग्लास हो वो भी ले सकते हैं। तो मैं इन्हीं ग्लास में इन्हें जमाना पसंद करती हूँ, तो मैं इसे इन, इनमें ही जमाऊँगी। तो इस तरह से डिस्पोजल ग्लास में आप थोड़ा थोड़ा सा घोल डाल दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे में मैंने घोल भरकर तैयार कर लिया है। तो अब मैंने यहाँ पर एल्यूमिनियम फॉइल लिया है, तो मैं इसे इस तरह से कवर कर देती हूँ अच्छे से, ताकि इसमें बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं जमेगी। और एक चाकू की सहायता से हम बीच में थोड़ा सा इसमें छेद कर देंगे और आइसक्रीम स्टिक बीच में हम लगा देंगे। तो सारे ग्लास को मैं इसी तरह से बना के तैयार कर लूँगी। और अब हम इसे फ्रीज़र में अच्छे से सेट होने देते हैं, या फिर आप इसे ओवरनाइट के लिए सेट होने दें। तो फ्रेंड्स, रात भर मैंने इसे फ्रीज फ्रीज़र में ही रहने दिया था। तो अब हम इसका ऊपर का पेपर निकाल के और kulfi जो है हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से चाकू से हम इसका थर्माकोल जो है काट देंगे ग्लास का, तो kulfi बड़ी आसानी से निकल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, kulfi निकल के तैयार हो चुकी है और बहुत ही अच्छी kulfi बनी है। तो आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स की कतरन डाल के इसे सर्व करें। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।